हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Upsc Dream चैनल पर। इससे पिछले वीडियो में हमने हुमायूं के बारे में पढ़ा था और आज हम शेरशाह सूरी के बारे में पढ़ेंगे। तो आइए कुछ बेसिक जानकारियाँ देखते हैं शेरशाह सूरी के बारे में। इसका जो शासन चला था शेरशाह सूरी का 1540 से लेकर 1545 ईस्वी तक। सूर राजवंश का संस्थापक शेरशाह सूरी था। इसका जन्म चौदह सौ बहत्तर ईस्वी को हुआ था। बचपन का नाम फरीद खां था। पिता का नाम हसन खां और वह सासाराम के जमींदार थे। तो हमने क्या क्या देखा, इसका जो शासन था 1540 से लेकर 1545 ईस्वी तक चला था। सूर राजवंश का संस्थापक शेरशाह सूरी था और शेरशाह सूरी का जन्म चौदह सौ बहत्तर ईस्वी को हुआ था। बचपन का नाम इसका फरीद खां था और पिता का नाम इसका हसन खां था और इनके पिता जो थे वह सासाराम के जमींदार थे। आइए और कुछ जानकारियाँ देखते हैं शेरशाह सूरी के बारे में। फरीद खां द्वारा एक शेर को मार डालने के कारण बहार खां लोहानी ने उसे शेर खां की उपाधि दी। तो फरीद खां ने एक शेर को मार डाला था और उसे बहार खां लोहानी ने शेर शाह की उपाधि दी थी। पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में चौसा के युद्ध में हुमायूं का शेरशाह सूरी से आमना सामना हुआ, जिसमें शेरशाह सूरी विजयी हुआ और उसने शेरशाह की उपाधि धारण की। तो पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में हुमायूं और शेरशाह के बीच युद्ध हुआ था और इस युद्ध में शेरशाह सूरी विजयी हुआ था और उसके बाद उसने शेरशाह की उपाधि धारण की। तो देखिए, बचपन का नाम इसका फरीद खां था और एक शेर को मार डालने के कारण बहार खां लोहानी ने इसे शेर खां की उपाधि दी थी और पंद्रह सौ उनतालीस ईस्वी में चौसा के युद्ध में विजयी होने के बाद इसने शेरशाह की उपाधि धारण की। और आइए और कुछ जानकारियाँ देखें। तो शेरशाह बिलग्राम के युद्ध में विजयी प्राप्त करके 1540 ईस्वी में दिल्ली और आगरा पर अधिकार कर लिया। शेरशाह ने 1540 ईस्वी में बिलग्राम के युद्ध में हुमायूं को एक बार और पराजित किया और उसके बाद उसने दिल्ली और आगरा पर अधिकार कर लिया। शेरशाह अड़सठ वर्ष की आयु में दिल्ली की गद्दी पर बैठा और उसने 1540 ईस्वी में सूर वंश की स्थापना की। दिल्ली की गद्दी पर शेरशाह अड़सठ वर्ष की उम्र में बैठा और उसने 1540 में सूर वंश की स्थापना की। आइए अब हम शेरशाह की विजय देखते हैं। तो पहला जो उसने युद्ध किया गक्खरों से, तो 1541 में शेरशाह का गक्खर जाति के लोगों से युद्ध हुआ। शेरशाह उनकी शक्ति को ख़त्म न कर सका, पर उनकी रोकथाम के लिए रोहतासगढ़ किले का निर्माण करवाया। गक्खर लोग लूटपाट करते थे। गक्खर लोग जो थे वह लूटपाट करते थे और 1541 में शेरशाह और गक्खर लोगों के बीच युद्ध हुआ और लेकिन शेरशाह उनकी शक्ति को ख़त्म नहीं कर पाया, लेकिन उसने उनके रोकथाम के लिए रोहतासगढ़ किले का निर्माण करवाया। अब मालवा की विजय, तो शेरशाह ने 1542 ईस्वी में मालवा पर आक्रमण कर उस पर अधिकार कर लिया। तो शेरशाह ने 1542 ईस्वी में मालवा पर अधिकार कर लिया। रायसीन की विजय, 1543 ईस्वी में शेरशाह ने रायसीन पर आक्रमण किया। माना जाता है कि शेरशाह ने इस अभियान में धोखे से राजपूत शासक पूरनमल को मार डाला और शेरशाह ने रायसेन के किले को विश्वघात से जीता। तो रायसीन का जो शासक उस समय था वह राजपूत था एक, और उसका नाम था पूरनमल। और 1543 ईस्वी में आक्रमण किया था शेरशाह और उसे धोखे से मार दिया था। तो माना जाता है कि उसने रायसेन के किले को विश्वघात से जीता था। मारवाड़ की विजय, मारवाड़ का शासक मालदेव था। शेरशाह ने उसे 1544 ईस्वी में पराजित किया। यह अभियान शेरशाह के सभी अभियानों में सबसे कठिन अभियान था। तो 1544 ईस्वी में शेरशाह ने मारवाड़ पर आक्रमण किया था और शेरशाह के सभी अभियानों में से यह सबसे कठिन अभियान था। इस विजय के बाद शेरशाह ने कहा था कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैंने हिंदुस्तान की सल्तनत खतरे में डाल दी थी। यानी उसने कहा था कि मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैंने हिंदुस्तान की सल्तनत को खतरे में डाल दिया, इस विजय के बाद, मारवाड़ के विजय के बाद। कालिंजर का अभियान 1545 ईस्वी में शेरशाह का अंतिम अभियान कालिंजर का अभियान था। यानी कि शेरशाह का अंतिम अभियान जो था वह कालिंजर का अभियान था, वह 1545 में किया था। कालिंजर अभियान के दौरान शेरशाह ने किले की दीवार को गोला बारूद से उड़ा देने की आज्ञा दी। उसी दौरान किले की दीवार से टकराकर एक गोला उसके पास रखे बारूद के ढेर पर जा गिरा और उसमें आग लग जाने से 22 मई 1545 ईस्वी को शेरशाह की मृत्यु हो गई। तो कालिंजर का अभियान में ही शेरशाह ने उसके किले को गोला बारूद से उड़ा देने की आज्ञा दी थी और उसी दौरान एक गोला उसके पास रखे बारूदों के ढेरों पर जा गिरा और उसमें आग लगने के कारण 22 मई 1545 ईस्वी को शेरशाह की मृत्यु हो गई। उसे बिहार के सासाराम के मकबरे में दफना दिया गया। शेरशाह के प्रशासनिक कार्य के बारे में हम दूसरे वीडियो में देखेंगे, क्योंकि यह वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इसीलिए मैंने सोचा कि अलग से वीडियो बना दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।